प्रश्न तेरह, किसी वृत्त की त्रिज्या बारह सेंटीमीटर है, यदि इसकी त्रिज्या को एक सेंटीमीटर बढ़ा दिया जाए तो इसकी परिधि में कितना परिवर्तन हो जाएगा? तो यहाँ पे दिया हुआ है वृत्त की त्रिज्या, वृत्त की त्रिज्या को आर से लिखते हैं, तो आर बराबर कितना दिया हुआ है, बारह सेंटीमीटर। अब इसका पहले हम परिधि ज्ञात कर लेंगे। तो वृत्त की परिधि का सूत्र होता है टू पाई आर, आर हो गया त्रिज्या, तो टू पाई, पाई का मान होगा, देखिए पाई का मान यहाँ पे दिया हुआ है तीन दशमलव एक चार, पाई का मान कितना दिया हुआ है तीन दशमलव एक चार, तो पाई के जगह पे लिख लेंगे तीन दशमलव एक चार। वृत्त की परिधि निकालने का सूत्र होता है टू पाई आर, पाई का मान होता है तीन दशमलव एक चार और आर की जगह पे लिखेंगे बारह। अब इसको गुना कर देंगे तो बारह दूना चौबीस, तो आ जाएगा पचहत्तर दशमलव तीन छः सेंटीमीटर। तो जब वृत्त की त्रिज्या बारह सेंटीमीटर होगा तो वृत्त की परिधि हो जाएगा पचहत्तर दशमलव तीन छः सेंटीमीटर। इन तीनों को गुना करने पे कितना आएगा, पचहत्तर दशमलव तीन छः सेंटीमीटर। अब लिखेंगे पुनः वृत्त की त्रिज्या बराबर, अब कह रहा है एक सेंटीमीटर बढ़ा दिया जाए, यानी बारह में एक जोड़ देंगे तो कितना आ जाएगा, तेरह, तेरह सेंटीमीटर हो जाएगा। तो कह रहा है कि वृत्त की त्रिज्या में एक सेंटीमीटर बढ़ा दिया जाए, वृत्त की त्रिज्या को एक सेंटीमीटर बढ़ा दिया जाए। तो देखिए पहले वृत्त की त्रिज्या था बारह सेंटीमीटर, अब एक जोड़ दिया गया है तो बारह में एक जोड़ेंगे तो तेरह सेंटीमीटर हो जाएगा। अब इसका परिधि ज्ञात करेंगे तो वृत्त की परिधि का सूत्र होता है टू पाई आर. पाई का मान होता है बाईस बटा सात, लेकिन पाई का मान यहाँ पे दिया हुआ है तीन दशमलव एक चार, तो पाई का मान रखेंगे तीन दशमलव एक चार क्योंकि दिया हुआ है ये रखने के लिए। आर कितना हो गया तेरह, तेरह दूना छब्बीस, छब्बीस गुना तीन दशमलव एक चार तो आ जाएगा इक्यासी दशमलव चौंसठ सेंटीमीटर, इक्यासी दशमलव छः चार सेंटीमीटर। तो क्या पूछ रहा है यहाँ पे, पूछ रहा है कि अगर किसी वृत्त की त्रिज्या को एक सेंटीमीटर बढ़ा दिया जाए तो इसकी परिधि में कितना परिवर्तन होगा। तो लिखेंगे अतः परिधि, परिधि में परिवर्तन, परिधि में परिवर्तन बराबर इक्यासी दशमलव छः चार माइनस पचहत्तर दशमलव तीन छः। तो इक्यासी दशमलव छः चार में से पचहत्तर दशमलव तीन छः को घटा देंगे तो कितना आ जाएगा, आ जाएगा छः दशमलव छः दशमलव दो आठ। तो देखिए परिधि में परिवर्तन कितना हो गया, छः दशमलव दो आठ सेंटीमीटर, यानी वृत्त की त्रिज्या को एक सेंटीमीटर से बढ़ाने पर परिधि जो है छः दशमलव दो आठ सेंटीमीटर बढ़ जाएगा। तो इस तरह इस प्रश्न को हल करेंगे। प्रश्न चौदह, एक तार को अट्ठाईस सेंटीमीटर व्यास वाले एक वृत्त के रूप में मोड़ दिया गया है। यदि इसे एक वर्ग के रूप में मोड़ दिया जाए तो वर्ग की एक भुजा ज्ञात करें। तो, तो लिखेंगे वृत्ताकार, वृत्ताकार तार का व्यास, व्यास को डी से लिखते हैं, तो वृत्ताकार तार का व्यास बराबर है अट्ठाईस सेंटीमीटर। तो वृत्ताकार तार का व्यास कितना है, अट्ठाईस सेंटीमीटर है। ठीक है, कह रहा है एक तार को अट्ठाईस सेंटीमीटर व्यास वाले एक वृत्त के रूप में मोड़ दिया गया, तो वृत्त के रूप में मोड़ दिया गया है यानी वृत्ताकार तार हो गया वहां पे, तो वृत्ताकार तार का व्यास हो गया है अट्ठाईस सेंटीमीटर। पहले हम इसका परिधि ज्ञात कर लेंगे। तो वृत्ताकार तार का परिधि बराबर, अब देखिए परिधि निकालने का सूत्र होता है टू पाई are जब त्रिज्या दिया हो, और जब व्यास दिया हो तो पाई डी सूत्र लगाएंगे। परिधि निकालने का सूत्र हो जाएगा पाई डी। पाई का मान हो जाएगा बाईस बटा सात, पाई का मान जब कुछ नहीं दिया हो तो बाईस बटा सात रखेंगे। डी कितना है, अट्ठाईस है, तो गुना अट्ठाईस कर देंगे। सात चौक अट्ठाईस कट गया, बाईस चौके अट्ठासी, यानी अट्ठासी सेंटीमीटर हो जाएगा परिधि। वृत्ताकार तार का परिधि कितना हो गया, अट्ठासी सेंटीमीटर। अब कह रहा है यदि इसे एक वर्ग के रूप में मोड़ दिया जाए तो वर्ग की एक भुजा ज्ञात करें। तो लिखेंगे अतः प्रश्न से प्रश्न अनुसार क्या कह रहा है कि वर्ग का परिमाप, वर्ग का परिमाप कितना हो जाएगा, अट्ठासी सेंटीमीटर। देखिए तार को क्या किया गया है, वर्ग के रूप में मोड़ दिया गया है, तो जितना तार का परिधि होगा उतना ही उस वर्ग का परिमाप होगा, क्योंकि परिधि और परिमाप एक ही होता है। ठीक है, परिधि वृत्त में परिधि कहते हैं और वर्ग में परिमाप कहते हैं। तो परिधि तो बदलेगा नहीं, यानी परिमाप तो वही रहेगा, चाहे वर्ग बना दें चाहे आयत बना दें उसको। तो जितना परिधि होगा उतना ही वर्ग का परिमाप होगा। तो वर्ग का परिमाप बराबर अट्ठासी सेंटीमीटर लिख लेंगे। अतः वर्ग का परिमाप का सूत्र होता है चार गुना भुजा। देखिए वर्ग में चार भुजा होता है, चारों बराबर होता है, तो वर्ग का परिमाप हो जाएगा चार गुना भुजा। तो चार गुना भुजा बराबर अट्ठासी सेंटीमीटर। अतः भुजा बराबर क्या हो जाएगा, तो वर्ग की एक भुजा बराबर हो जाएगा अट्ठासी बटा चार यानी बाईस। तो वर्ग की एक भुजा कितना हो जाएगा, बाईस सेंटीमीटर। तो कह रहा था कि वर्ग की एक भुजा ज्ञात करें, तो वर्ग की एक भुजा हो जाएगा बाईस सेंटीमीटर। तो इस तरह से प्रश्न चौदह हल करेंगे।